दोस्तों 15-20 हजार के सेगमेंट में स्मार्टफोन्स की भरमार हो गई है और लावा ने तो दो डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लॉन्च करके कंपटीशन को तगड़ा बना दिया है। वहीं रियलमी ने एक ऐसा फोन निकाला है जो ऑलमोस्ट सभी को पसंद आ सकता है। आज हम कंपेयर करेंगे Lava Agni 3 versus Realme Narzo 70 Turbo। हम फोन्स को इन 6 सेगमेंट में स्कोर देंगे, जो एंड तक लीड करेगा वो होगा आज का विनर। तो शुरू करते हैं Build & Design से। अग्नि 3 में glass back and plastic frame है, वहीं नार्जो में बैक एंड फ्रेम दोनों ही प्लास्टिक के हैं एंड जिसकी वजह से दोनों के वेट में 28 ग्राम्स का डिफरेंस है। रियल लाइफ में लावा बहुत हैवी फील होता है, लेकिन इसमें कर्व डिस्प्ले है तो लावा बहुत प्रीमियम लगता है रियलमी के कंपैरिजन में। बट नार्जो में मैंने एक बहुत ही वियर्ड चीज नोटिस करी, जो इसके सारे पोर्ट्स है वो सेंटर अलाइन नहीं है, जैसे कि चार्जिंग जैक, 3.5 mm जैक बिल्कुल भी सेंटर पोजीशन में नहीं है। I am not sure ये मेरी यूनिट के साथ है या सबके साथ है, बट ओवरऑल मुझे लावा ज्यादा बेटर लगा, तो ये पॉइंट जाता है सीधा Lava Agni 3 को। Next is display. लावा में है 6.78 इंच 1.5K curved AMOLED display and Realme में है 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display. दोनों में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है एंड 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस है एंड नो डाउट दोनों ही डिस्प्ले कमाल के हैं। बट लावा में शार्पनेस बेटर है, कलर पंची है एंड ब्लैक्स भी काफी डीप है। I am not sure ये कैमरे पे कितना अच्छा दिख रहा होगा, बट रियल लाइफ में अच्छा खासा डिफरेंस है। साथ ही लावा में कर्व डिस्प्ले है जो ज्यादातर लोगों को पसंद आती है। लावा में बैक साइड पर एक स्मॉल AMOLED display है जिससे आप म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, स्टॉप वॉच यूज कर सकते हो, बैक कैमरे से सेल्फी ले सकते हो। बट ये बिल्कुल एक सेपरेट डिस्प्ले की तरह वर्क करती है। लाइक अगर आपको इसको यूज करना है तो पिन एंटर करना होगा, कैमरा यहीं से ओपन करोगे तो ही डिस्प्ले वर्क करेगा। बट मेरे अकॉर्डिंग जैसे फ्लिप फोन्स में होता है यूआई का इंटीग्रेशन, वैसा कुछ होता तो मजा ही आ जाता है। ओवरऑल डिस्प्ले के मामले में भी Lava Agni 3 में काफी एडवांटेजेस हैं, तो ये भी स्कोर जाता है Lava Agni 3 को, जिससे स्कोर हो गया 2-0। अब बात करते हैं Performance की। लावा में MediaTek Dimensity 7300X है, वहीं Realme में MediaTek Dimensity 7300 Energy है। अब कंफ्यूज मत होना, दोनों ही प्रोसेसर बिल्कुल सेम है, बट AnTuTu score में ऑलमोस्ट 60,000 का डिफरेंस है। लेकिन रियल लाइफ में सिर्फ BGMI matter करती है। लावा में मैक्स 60 FPS support करता है और 15-20 मिनट के गेमिंग सेशन में ये 50 FPS तक ड्रॉप हो जाता है और काफी लैग भी फील होता है। बट वहीं Realme में आप 90 FPS पर BGMI खेल सकते हो और एक्सपीरियंस बहुत ही स्मूथ है, बिल्कुल भी लैग फील नहीं होता। Realme ने इस फोन में BGMI को बहुत ही अच्छा ऑप्टिमाइज किया है, तो ये पॉइंट क्लियरली जाता है Realme Narzo 70 Turbo को। यहां तक आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है लेकिन हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है इससे। नेक्स्ट is camera, जिसका आप सब वेट कर रहे होगे। दोनों में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, लेकिन लावा में सोनी का सेंसर यूज किया है जो जनरली बेटर फोटोज लेता है, बट इसके रिजल्ट्स बिल्कुल अपोजिट ही है। बिल्डिंग के शॉट्स तो दोनों के ही अच्छे हैं, बट जैसे ह्यूमन फेस आता है लावा बिल्कुल भी अच्छे फोटोज कैप्चर नहीं करता। सबसे पहले ये फोटो देखो, लावा ने मेरे को बहुत ही डार्क कैप्चर किया है, स्काई पूरा ओवर एक्सपोज कर दिया है। नेक्स्ट हार्श लाइट में लावा ने फेस को अजीब सा ही कर दिया है। पोर्ट्रेट शॉट्स में भी रियलमी काफी बेटर है, लावा ने तो ट्रीज को नियॉन ग्रीन ही बना दिया। इस शॉट में तो फेस को बिल्कुल ही खराब कर दिया और मैंने दोबारा फोटो ली बट फिर भी लावा ने फेस बिल्कुल खराब ही कैप्चर किया। लावा में आपको ultra wide and telephoto camera भी मिलता है जो ठीक ठाक सी फोटो लेता है। दोनों में फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है एंड अगेन रियलमी काफी अच्छी फोटो कैप्चर करता है लावा के कंपैरिजन में। दोनों ही 4K 30 FPS पर रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड अगेन यहाँ भी रियलमी काफी बेटर है, तो ये पॉइंट जाता है रियलमी को। अब स्कोर हो गया 2-2। अब बात करते हैं Battery & Charging की। दोनों फोन्स में 5000 mAh battery है। रियलमी में 45 वोल्ट का चार्जर बॉक्स में मिलता है, वहीं लावा में 66 वोल्ट का चार्जर मिलता है। लेकिन लावा के बेस वेरिएंट में आपको कोई भी चार्जर देखने को नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको अलग से 2000 रुपीज पे करने पड़ेंगे।
इसी वजह से मैं ये पॉइंट देना चाहूंगा Realme Narzo 70 Turbo को, जिससे स्कोर हो गया 2-3। लास्ट है Software, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट है। सबसे पहले लावा में एक एक्शन बटन मिलता है जिसको आप कस्टमाइज करके कोई भी ऐप ओपन कर सकते हो, फ्लैश ऑन कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दोनों में ही एंड्रॉइड 14 मिलेगा। लावा में जो यूआई है वो बिल्कुल स्टॉक एंड्रॉइड की तरह फील होता है, वहीं नार्जो में Realme UI है। ओवरऑल अगर आपको एक फीचर रिच यूआई पसंद है तो आपको Realme UI काफी पसंद आ सकता है और इसका एक्सपीरियंस काफी हद तक स्मूथ ही था। लेकिन मुझे एक बहुत बड़ी दिक्कत है इसमें, वो है ब्लोटवेयर। ब्लोटवेयर इसके अंदर भर भर के दे रखे, मतलब Realme ने जितने हो सकते थे ब्लोटवेयर इसके अंदर भर के दे दिए। एंड यूआई में ना एड्स भी बहुत है। वहीं लावा एक स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है, लेकिन लावा बहुत बारी लैग कर जाता है। तो ये पॉइंट मैं Realme को देना चाहूंगा, जिससे स्कोर हो जाता है 2-4। एक्चुअली में ना Realme को एक और पॉइंट मिलना चाहिए, क्योंकि ये आपको मिल जाएगा 15,000 के अराउंड में विद चार्जर, बट वही लावा आपको 20,000 रुपए का मिलेगा, वो भी विदाउट चार्जर। अब ये आपको देखना है, अगर आपको प्रीमियम बिल्ड और Display बढ़िया चाहिए तो Lava Agni 3 को कंसीडर कर सकते हो, बट अगर आपको एक overall value for money phone चाहिए तो Realme Narzo 70 Turbo बहुत अच्छा ऑप्शन है। That's it. ऐसे ही और ऑनेस्ट एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।